आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ SCIENCE COLLEGE RAIPUR में फिफ्थ मेरिट लिस्ट जारी हुई है और दुर्ग के साइंस कॉलेज में भी मेरिट लिस्ट जारी हुई है। तो इन कॉलेजों में जो मेरिट लिस्ट है उसके हिसाब से लास्ट डेट क्या है एडमिशन के लिए आपको बताऊंगा। उसके बाद J Yoganandam कॉलेज में सातवीं मेरिट लिस्ट जारी हुई है हाल ही में, तो उसमें किन लोगों के नाम है और वहाँ पे लास्ट डेट क्या है एडमिशन का, ये सब आपको बताया जाएगा। और उसके साथ परसों में एमएससी फिजिक्स का मेरिट लिस्ट आया है, तो उसके लिए एडमिशन कब तक लेना ये बताया जाएगा। उसके बाद परसों से ही रिजल्ट है और रोके गए रिजल्ट भी जारी हुए हैं। और शहीद नंद कुमार पटेल यूनिवर्सिटी से जो ऑनलाइन आवेदन की डेट है उसे एक बार बढ़ा दिया है, तो कब तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं ये सब आपको बताया जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राम वर्मा और स्वागत है आपका Cg education news YouTube channel पर। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन दबाना ना भूलिए, क्योंकि यहाँ पर आपको इसी तरह के कॉलेज और यूनिवर्सिटी की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहेगी। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर शासकीय नागुर Nagarjuna PG science college Raipur से नोटिफिकेशन है। तो बीएससी प्रथम फिजिक्स मैथ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मतलब सभी का यहाँ पर मेरिट लिस्ट आया है, मैं खाली एक बता रहा हूँ। तो यहाँ पर पांचवी मेरिट सूची जारी हो चुकी है, उसके हिसाब से लास्ट डेट जो है आपका 27 सितंबर तक आपको फीस पेमेंट करके एडमिशन ले लेना है। उसके बाद जो उस, जो डेट निकल जाएगी तो उसके आपके जो लिस्ट है ये निरस्त हो जाएगा, तो उसके पहले तक आप एडमिशन ले लीजिए। तो यहाँ पर देखिए लिस्ट है और इसका जो पीडीएफ लिंक भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, अगर आपको चाहिए तो कमेंट कीजिए। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो पंडित रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी से यहाँ पर एमएससी फर्स्ट सेमेस्टर के लिए लिस्ट आया है, तो 27 सितंबर तक आपको यहाँ पे एडमिशन लेना है। तो ये लिस्ट आप देख सकते हैं, ठीक है, ये है लिस्ट। उसके बाद ये इस लिस्ट का आपको पीडीएफ फाइल भी मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देख कैटेगरी वाइज लिस्ट है, वो जनरल अनरजिस्टर्ड कैटेगरी, ओबीसी, उसके बाद एससी एसटी, इन सभी का यहाँ पे आप अपना नाम देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे वार्षिक परीक्षा परिणाम यहाँ पर आया है, तो देख लीजिए यहाँ पर certificate course in community based participatory research exam March April 2021 में हुआ था, उसका यह रिजल्ट है। तो इसमें चार शामिल थे और चारों पास हो चुके हैं, 100% इसका रिजल्ट आया है। उसके बाद यहाँ पर certificate course in women law and gender justice examination March April 2021 का यह रिजल्ट आया है। तो इसमें उन्नीस लोग थे और उन्नीस पास हो चुके थे, तो इस प्रकार इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आया है। Bachelor of vocational in renewable energy and technology management और ये थर्ड सेमेस्टर का रिजल्ट है, तो इसका रिजल्ट 78.57 आया है। उसके बाद यहाँ पर रोके हुए रिजल्ट जारी हुए 2019 के वार्षिक और सेमेस्टर 19, 20 और 21 के। तो यहाँ पर मैं आपको जो सब्जेक्ट के नाम बता देता हूँ, इसका पीडीएफ लिंक आपको वहाँ डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बीए पार्ट थ्री मार्च अप्रैल 2021 का रिजल्ट है। उसके बाद बीकॉम पार्ट थ्री मार्च अप्रैल 2021 का है, रोके हुए रिजल्ट है ये। बीए क्लासिक प्राच्य संस्कृत पार्ट टू मार्च अप्रैल 2021 का रिजल्ट है। उसके बाद डीसीए सेकंड सेमेस्टर मई जून 2020 का रिजल्ट है। पीजीडीसीए सेकंड सेमेस्टर मई जून 2020 का रुका हुआ रिजल्ट है। यहाँ पर पीजीडीसीए सेकंड सेमेस्टर मई जून 2020 का रिजल्ट है। MSc information technology fourth semester मई जून 2019 का रिजल्ट है। बीएड फर्स्ट सेमेस्टर दिसंबर जनवरी 2020-21 का रिजल्ट है। बीएड थर्ड सेमेस्टर दिसंबर जनवरी 2020-21 का रिजल्ट है। उसके बाद बीपीएड फोर्थ सेमेस्टर मई जून 2020 का यहाँ रिजल्ट है। उसके बाद LLM part two second semester September October 2019 का यहाँ पे रिजल्ट है। उसके साथ PG diploma in yoga education and philosophy second semester का यहाँ पे रिजल्ट आया है मई जून 2020 का। B vocational in renewable energy and technology management third year sixth semester का यहाँ पे रिजल्ट आया है। शहीद नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय से जो ऑनलाइन एडमिशन की जो तारीख है जिसमें आप आवेदन कर सकते हैं उसको अब बढ़ा दिया गया है। तो 23 तारीख से लेकर 27 तारीख तक आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं और 30 सितंबर तक इसका एडमिशन होगा। तो एक बार फिर आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर J Yoganandam छत्तीसगढ़ कॉलेज से यहाँ पर सातवीं मेरिट लिस्ट आई है, तो बीए भाग एक का है। तो इसके अनुसार आपको कक्ष क्रमांक 78 विवेकानंद भवन प्रथम तल में प्रातः 11 बजे से 3 बजे तक आपको वहाँ पर संपर्क करके 25 तारीख लास्ट डेट है, ये लिस्ट आ गया है, तो आज मतलब आज से कल से आप जाकर एडमिशन लेना शुरू कर सकते हैं और 25 तारीख तक जो फीस भरने का लास्ट डेट है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लिस्ट है, इसका लिंक आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए। तो यहाँ पर बीएससी, बीकॉम, बीए सभी का यहाँ पर लिस्ट आ गया है, एक बार चेक कीजिए। देखिए ये बीएससी बायो ग्रुप का है, तो 25 तारीख है लास्ट डेट, अभी आपका नाम है तो आप कल से एडमिशन लेने के लिए जा सकते हैं।
तो इसका आपको पीडीएफ लिंक मिल जाए। उसके बाद बीकॉम का ही है, ठीक है। सभी का 25 तारीख तक लास्ट डेट दिया गया है, फीस जमा करके आपको एडमिशन लेना है। और उसके बाद यहाँ पर SCIENCE COLLEGE DURG का भी बैचलर ऑफ लाइब्रेरी आईएससी ये सेकंड मेरिट लिस्ट है, तो इनका यहाँ पर एडमिशन कब होगा, 25 तारीख इनको भी लास्ट डेट है एडमिशन का, ठीक है। तो आप अपने सभी डॉक्यूमेंट लेकर जा सकते हैं। SCIENCE COLLEGE DURG का बैचलर ऑफ लाइब्रेरी आईएससी का यहाँ पे सेकंड मेरिट लिस्ट आ चुका है। SCIENCE COLLEGE DURG से ही बीएससी प्रथम वर्ष गणित समूह भौतिक रसायन गणित भूगर्भ शास्त्र इलेक्ट्रॉनिक्स औद्योगिक रसायन में जो जिनको एडमिशन लेना है उनको 25 सितंबर लास्ट डेट है और उसी दिन ओपन एडमिशन भी दिया जाएगा। तो सभी लोग कक्ष क्रमांक 36 में 25 तारीख को दोपहर 12 बजे तक आपको वहाँ पे उपस्थित होना है। उसके बाद यहाँ पर master of library ISC second merit list आया है SCIENCE COLLEGE DURG से ही, तो उनको भी 25 तारीख तक एडमिशन फीस पे करके लेना है। और यहाँ पे फीस सब ऑनलाइन पे करना है, सभी यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन पेमेंट सिस्टम है। तो ये था दोस्तों आज के डेट में छत्तीसगढ़ के कॉलेज और यूनिवर्सिटी की नोटिफिकेशन। ये वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।